तो कुछ इस तरीके की प्रोडक्ट्स आपको दिख रहे होंगे। तो पहला प्रोडक्ट आप देखिए, इसमें कितना सेल्स अभी इन्होंने किया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए इनका हंड्रेड रुपीज़ जो है प्राइस लिस्ट हुआ है, हंड्रेड रुपीज़ की ये प्रोडक्ट है जिसमें आपको धूप कॉन्स दिख रही होंगी। तो इस तरीके से पाँच हज़ार लोगों ने रेटिंग दिया है और इसको ख़रीदा कितने ने होगा देखा जाए तो तो हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से आप सीधा सीधा अभी इस, इसी जो नंबरिंग आपको दिख रही होंगी उसी में आप इंटू करके देख लीजिए। तो ये अराउंड जो है पाँच लाख से ऊपर की प्राइस होती है। तो ये खाली एक प्रोडक्ट का है, है ना, ये खाली एक प्रोडक्ट है। यही चीज़ें मैं समझाने वाला था कि ऑनलाइन से लोग जो है लाखों का पैसा बना रहे हैं। क्या आप भी कमाना चाहते हैं लाखों, पर कैसे? भाई अगरबत्ती तो लो मार्जिन का काम है, मतलब कमाई बहुत कम होती है, प्रॉफिट बहुत कम होता है। फिर इसे किस तरीके से जो है सेल किया जाए जिससे कमाई अच्छी हो। तो फिर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नए टॉपिक के बारे में जो है Sell Products online और कमाई लाखों में, Social media marketing. सो क्या होती है Social media marketing जिससे लोग इसमें काम करके काफ़ी सारे पैसे अर्न कर रहे हैं और लाखों कमा रहे हैं। तो इस चीज़ को जो है समझने की कोशिश करते हैं। Sell product online बेसिकली आप समझ चुके होंगे कि ऑनलाइन के ज़रिए से जो प्रोडक्ट हम बेचते हैं तो वो चीज़ें हो गई, और इससे जो है लाखों की कमाई कैसे होती है, लोग लाखों कैसे कमा रहे हैं, उसके पीछे की जो बातें हैं, जो सच्चाई है, वो मैं आपको अभी प्रूफ के तौर पर दिखाने वाला हूं। ये वीडियो आप छोड़ के ना जाइए, बस इतना। और दूसरी चीज़ जो है social media marketing, social media marketing इसके बारे में जो है समझेंगे। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे channel के थ्रू मिलती रहेंगी। तो channel आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर, Sell Products online. जो प्रोडक्ट ऑनलाइन के माध्यम से बेची जाती है वो हो गई, जैसे आपका हो गया Flipkart, Amazon और काफ़ी सारे वेबसाइट हैं, तो वो चीज़ें हो गई। और दूसरी चीज़ कमाई किस तरीके से होगी उसके बारे में भी मैं प्रूफ के साथ आपको बताने वाला हूँ। और उसके बाद जो है Social media marketing के बारे में समझ लेते हैं। बेसिकली क्या है, जिस तरीके से हम अपने फ़ोन में काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, व्हाट्सअप हो गया हमारा, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गए, तो ये सारी चीज़ जो है सोशल मीडिया के साइट्स हैं। और जिस तरीके से अभी जो चीज़ें चल रही हैं, मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और डिजिटली जो दुनिया हो रही है, सो उसके बेस में क्या है, इन सब चीज़ों का जो है प्रचलन काफ़ी बढ़ चुका है Social media marketing का। लोग अपना प्रोडक्ट जो है सोशल मीडिया के माध्यम से ही बेचते हैं। तो इसको हम समझते हैं। सोशल मीडिया बेसिकली यूट्यूब हो गया आपका, जिसके कारण आप मुझे देख रहे हो, तो यूट्यूब हो गया हमारा। कुछ ऐसे एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ, खैर ये मुझे बनाना नहीं आ रहा है। उसके बाद हो गया हमारा फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया हमारा, और उसके बाद हो गया हमारा इंस्टाग्राम, जो कि आजकल जो है काफ़ी जो रील्स वगैरह है वो वायरल होते रहती हैं, जैसे कि आप देखे होंगे। तो ये हो गया हमारा इंस्टा। तो ये चार टाइप के जो है सोशल मीडिया जो है मार्केटिंग्स में आती हैं, इसके ज़रिए से लोग जो है अपना प्रोडक्ट सेल करते हैं, तो इसी को बोला जाता है Social media marketing. तो ये चीज़ें हो गई। अब जो है हम अपने प्रोडक्ट को किस तरह बेचेंगे, क्योंकि हमारा जो अगरबत्ती का बिजनेस है वो काफ़ी लोएस्ट मार्जिन पर होता है। जैसे कि आप जानते होंगे लोकल मार्केटिंग में आप मार्केटिंग करते होंगे, तो इसके बेसिस में क्या है, हमें जो है माल बेचना काफ़ी दिक्कत हो जाती है। उसके साथ साथ डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर, काफ़ी सारे जो चीज़ें हैं उसका भी प्राइस डिटेल अलग से निकालना, फिर उसको कस्टमर तक देना, तो काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं जिससे कमाई बहुत होती है बट उतना जो है अच्छे तरीके से नहीं हो पाती। तो उसको किस तरीके से हम इसके ज़रिए से मार्केटिंग कर सकते हैं। बेसिकली जैसे अभी channel यूट्यूब की बात करूं तो मैं channel हो गया, तो जिस तरीके से अभी मैं वीडियो बना रहा हूं तो आप मुझे देख पा रहे होंगे, तो उसी तरीके से प्रोडक्ट का आप अपने वीडियो में बनाकर काम कर सकते हो। दूसरी चीज़, फेसबुक में पेज वगैरह होते हैं, तो पेज से अपना आईडी बनाकर अपने प्रोडक्ट को शोकेस करके आप उसका मार्केटिंग अच्छे तरीके से कर सकते हो और प्रोडक्ट जो है बेच सकते हो। व्हाट्सअप में जिस तरीके से अभी व्हाट्सअप का ज़माना अभी चल ही रहा है पूरा, हर चीज़ प्रोडक्ट का प्राइस डिटेल और कैटलॉग, ये सारी चीज़ें जो है बनाकर भी इससे भी अच्छी खासी मार्केटिंग की जा सकती है। और काफ़ी सारे ग्रुप्स होते हैं जिसमें लाखों की, हज़ारों की संख्या में, सॉरी लाखों लाखों तो नहीं बोलूँगा, हज़ारों की संख्या में लोग पेज में जुड़े होते हैं, मतलब ग्रुप्स होते हैं, तो उस ग्रुप में लोग जुड़े होते हैं, तो उसके ज़रिए से प्रोडक्ट बेचा जा सकता है। इंस्टाग्राम में जिस तरीके से रील की दुनिया भी चल रही है, लोग खाली रील्स देखते हैं, इसके वजह से इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं लगता, तो उसको ना देख के इसमें मार्केटिंग का काम किया जाए तो ये काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है, क्योंकि ये इंस्टा की जो रील्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो जाती हैं। तो कुछ प्रोडक्ट आपका आप शोकेस करते हो, फिर वो व्यूज़ काफ़ी अच्छे आ जाते हैं, तो, तो उसमें से आपका ऑर्डर आना कंफर्म है। तो ये कुछ Social media marketing हो गई। अब जो है हम आते हैं अपनी मुद्दे की बात पर, तो ये हमारी Online product बेचने से लाखों की कमाई कैसे होगी। ये तो हमारा एक माध्यम हो जाता है जो कि सोशल मीडिया की कुछ माध्यम है। तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो कि लोग Agarbatti product से लेके बेचते हैं तो वो है हमारा Flipkart. शॉर्ट नेम मैं लिख रहा हूँ, ये Flipkart हो गया और ये हमारा Amazon हो गया। तो अभी जो है मीशो वगैरह भी चल रही है, तो ये हो गया। तो ऐसे और काफ़ी सारे हैं जो मेन लीड्स में है, तो Flipkart, Amazon और ये मीशो वगैरह जो ज़्यादातर चलती हैं। लेकिन इसमें भी लोग काफ़ी बड़ी मात्रा में अपने प्रोडक्ट्स जो है बेचते हैं और काफ़ी अच्छी कमाई भी करते हैं। वो चीज़ मैं आपको दिखाई दिखाने वाला हूँ अभी।
और इसका प्रूफ आप देखिएगा कि लोग कितना जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसके माध्यम से जो है अपना प्रोडक्ट सेल करते हैं और कितनी उनकी कमाई होती है। सो जो है इसका मैं आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ कि इसके माध्यम से किस तरीके से पैसे कमाया जा सकता है। और वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिए, वीडियो से आप बाहर ना होइए और लैपटॉप के स्क्रीन में आपको सारी चीज़ें मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। तो कुछ इस तरीके से जो है काफ़ी सारे कंपनीज़ के, काफ़ी सारे अलग अलग ब्रांड के जो है आपको प्रोडक्ट दिख रहे होंगे। तो कुछ इस तरीके की प्रोडक्ट्स आपको दिख रहे होंगे। तो पहला प्रोडक्ट आप देखिए, इसमें कितना सेल्स अभी इन्होंने किया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए इनका हंड्रेड रुपीज़ जो है प्राइस लिस्ट हुआ है। हंड्रेड रुपीज़ की ये प्रोडक्ट है जिसमें आपको धूप कॉन्स दिख रही होंगी। और इनका रेटिंग बेसिकली देखा जाए तो रेटिंग से आपको मालूमात हो जाएगी, मतलब आप जान जाओगे कि प्रोडक्ट कितने में बिकी हुई है। बाय the way ये फाइव थाउजेंड मतलब पाँच हज़ार पाँच सौ पंचानवे के आसपास इसकी रेटिंग मिली हुई है। तो रेटिंग मीन्स क्या होता है कि जो कोई बायर अपना प्रो, जो प्रोडक्ट खरीदता है तो प्रोडक्ट खरीदने के बाद वो यूज़ करता है, यूज़ करने के बाद वो अपनी जो है रेटिंग करता है कि ये प्रोडक्ट कितना अच्छा है और कितना नहीं। तो इस तरीके से पाँच हज़ार लोगों ने रेटिंग दिया है और इसको ख़रीदा कितने ने होगा, खाली आपको ये रेटिंग्स दिख रही होंगी पाँच हज़ार के आसपास, और इसको ख़रीदा कितने लोगों ने होगा वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, मतलब इसका डबल देखा जाए तो। तो हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से आप सीधा सीधा अभी इस, इसी जो नंबरिंग आपको दिख रही होंगी उसी में आप इंटू करके देख लीजिए, तो ये अराउंड जो है पाँच लाख से ऊपर की प्राइस होती है। तो ये खाली एक प्रोडक्ट का है, है ना, ये खाली एक प्रोडक्ट है। यही चीज़ें मैं समझाने वाला था कि ऑनलाइन से लोग जो है लाखों का पैसा बना रहे हैं। और अच्छी तरीके से समझने के लिए आप खुद ही अपने आपके सबके मोबाइल पे ये सारी चीज़ें तो होती हैं, Flipkart Amazon वगैरह, आप सर्च कर सकते हैं और ये सारी चीज़ें आप देख के समझ सकते हैं। और बेसिकली इस इसका जो है प्रोसेस अभी के टाइम पे जैसा देखा जाए तो लोग जो है ऑनलाइन और आसानी आसान से जो चीज़ें हैं वो ख़रीदना पसंद करते हैं। जैसे कि ये इसी जो प्लेटफॉर्म है आपका Flipkart Amazon, तो कुछ इसी तरीके से लोग ज़्यादातर ऑनलाइन के बेस में ख़रीदना पसंद करते हैं। तो ये आपके लिए एक अच्छा मौका रहेगा। और अगर आप मार्केटिंग से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि कुछ चीज़ें अच्छी तरीके से नहीं हो रही हैं, तो एक बार इस तरीके से इस तरीके का भी जो है इस्तेमाल आप कर सकते हैं। किसी भी तरीके का प्रोडक्ट आप देखो तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं। और जो ये सारी चीज़ें बताना मैं इसलिए ज़रूरी समझा क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो है, जो नए लोग जो नया काम कर रहे हैं, उन लोगों को फ़ोन करके ये पूछते हैं कि मार्केटिंग कैसे करें, प्रॉफिट अच्छा नहीं होता, माल कैसे बेचना है। तो ये काफ़ी अच्छा जो है चीज़ें हैं जिसे आप काफ़ी सारी चीज़ें आप कर सकते हो। और कोई भी चीज़ें आसानी से भी नहीं होती, जितना हमको देखने में अच्छा लगता है उनके पीछे उतनी ज़्यादा मेहनत भी होती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें।
सो फिर आज के इस वीडियो में बस इतना ही, और जो है आप भी बिल्कुल ट्राई कीजिए कुछ अपने प्रोडक्ट को लिस्ट करके और देखिए कि रिज़ल्ट क्या मिलता है। उम्मीद यही रखूँगा कि आपको अच्छी से अच्छी मार्केटिंग होगी और जो है आपका प्रोडक्ट अच्छे तरीके से सेल होगा। मिलते आने वाली किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।